एक बार की बात है। एक बहुत बड़ा नेता, एक सादू के छोटी से आश्रम में गया। क्योंकि उसने बहुत सुना था उस सादू के बारे में, और उसके मन में आया कि मैं एक बर जाकर के देखता हूँ, कि लोग इतनी तारीफ क्यों करते हैं उसकी। तो जब वो उस आश्रम में गया, तो वहां पर एक छोटा सा कमरा था, जहां पर एक कालीन बिछा हुआ था, वहां पर कुछ लोग बैठे हुए थे नीचे, और सादू जी सामने बैठे हुए थे, कुछ सवाल जवाब चल रहा थे, तो जैसे ही वो अंदर गया, वो अकेला न नहीं हुआ, सादू ने उसकी तरफ देखा तक नहीं क्योंकि वो सादू किसी के सवाल का जवाब दे रहे थे, लेकिन नेता को इस वाद पर गुस्सा आ गया, नेता को लगा कि यह मेरी बैस्जती है, तो उस नेता ने सादू की बात को बीच में ही काटते हुए, थोड़ा और फिर उसने अपना सारा गुस्सा उस सादू के ओपर निकाँ दिया, अभी तक वो नेता बहुती तमीज से बात कर रहा था, यानि कि आप आप कह करके बात कर रहा था, अब वो तू तू तराक पे उतर आया, नेता ने उस सादू को कहा, तुझे पता भी है मैं कौन सादू ने उसकी तरफ देखा, और कहा मुझे इससे कोई फर्त नहीं परता कि आप कौन है, लेकिन आप जो कोई भी है, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके सवाल का जवाब दू या आप से बात करूँ, तो आपको कुछ देर रुखना होगा, और सादू के ये कहते ही, नि नहीं परता है कि मुझे इससे कोई फर्त नहीं परता है कि आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं, आप जो चाहें वो मेरे बारे में सोच सकते हैं, फिर उस नेता ने बोला कि तूचा सुनना चाहता है या नहीं, लेकिन मैं तुझे बतावा यही सब के सामने कि मैं तेरे बार कर रहा है और अब मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला तेरा परदा फाश करके रहूँगा पूरी दुनिया के साम में लेकिन उसके इतना बोलने के बाद भी उस सादू के चेहरे पर हलकी सी मुस्कान बनी ही रही यह देखकर और दिल मिला गया और उसने कहा अब बहुत हुआ अब मैं या एक मिनट भी नहीं रुखने वाला लेकिन अभी भी तेरे पास में मौका है अगर मुझसे माफी मांगनी है या मुझसे कुछ कहना है तो कह सकता है इतना सब होने के बाद भी सादू बिल्कुल शान था और उनके चेहरे पर एक मुस्कान थी उन्होंने अपनी फिर सादू आपसे कोई गिला शिक्वा नहीं है मेरे मन में आपके लिए कोई भी गलत खयाल नहीं है जो भी आपने मेरे बारे में कहा वह आपकी अपनी सोच थी तो मुझे आप में कोई सब लोग उसनेता को कहते हैं और वो खुशी खुशी उस आश्रम से अपने घर की तरफ चला गया और जा करके अपने पिता जी के साथ में बैठ गया उसके पिता जी की आँखे बंद थी और वो ध्यान में थी पूरी जिंदगी उन्होंने सिर्फ लोगों की सेवा करी और बदले में कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं किया तो थोड़ी दिर बाद जब उन्होंने अपनी आँखे खोली और देखा अपने बेटे को अपने साथ बैठे हुए तो बेटे के चहरे पर आज एक अजीब सी खुशी थी जो आध से पहले उन्होंने कभी नहीं देखी थी पिर उसने एक-एक करके सब कुछ बताया कि आज क्या हुआ किस तरे से वो आश्रम गया वहाँ पर क्या हुआ उसने क्या कहा उन्होंने क्या कहा तो जब इसके पिता जी ने पूरी बात सुनी तो थोड़ा सा मुस्कुराए और अपने बेटे को देख करके बोले कि उन्होंने तुम्हारी तारीफ नहीं करी है क्योंकि उन्होंने वो नहीं कहा कि जो तुम हो उन्होंने वो कहा कि जो वो खुद है और तुमने जो भी कुछ उनको कहा यदातर द्रिष्टि तथास रिष्टि यह दुनिया तुमें वैसी नहीं दिखती है जैसे तुम खुद हो जिसकी नजर जैसी है उसके लिए यह दुनिया वैसी ही है तो अगर तुम अपनी दुनिया को बदलना चाहते हो तो उसका सिर्फ एक तरीका है अपनी नजर को बदलो